मूर्ख कौवा और चालाक लोमडी की कहानी किसी जंगल में एक कौवा रहता था हर कोई उससे दूर ही रहता था क्योंकि वह अपनी करकश आवाज में गाता रहता था और सबी जानवर उससे परिषान रहते थे एक दिन वर भोजन की तलाश में जंगल से दूर गाव की ओर निकल कर आ गया किस्मत से उसे वहाँ एक रोटी मिल गई रोटी लेकर वो वापस जंगल की ओर आ गया और आकर अपने पेड़ पर बैट गया वही से एक लोमडी जा रही थी और उसे बहुत तेज भूख लगी हुई थी उसने कौवे के पास रोटी देखी और रोटी को किसी भी तरह खाने का विचार करने लगी जैसे ही कौवा रोटी खाने को हुआ नीचे से लोमडी की आवाज आए अरे कौवा महाराज मैंने सुना है कि यहाँ पर बहुत सुरीली आवाज में कोई गाना गाता है क्या वो आप है लोमडी के मूँ से अपनी आवाज की तारीफ सुनकर कौवा मन ही मन बहुत खुश हुआ और अपना सिरहा में हिला दिया इस पर लोमडी बोली की क्यूं मजाक कर रहे हो महाराज इतनी मधूर आवाज में आप गा रहे थे मैं ये कैसे मान लूँ अगर आप गा कर बताएंगे तो मुझे यकीन हो जाएगा कौवा लोमडी की बात सुनकर जैसे ही गाने को हुआ उसके मुव में दबी रोटी नीचे गिर गई रोटी नीचे गिरते ही लोमडी ने रोटी पर जपटा मारा और रोटी खाकर वहां से चली गई भूखा कौवा लोमडी को देखता रह गया और अपने की पर बहुत पच्चताया कहानी से सीख इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी की बातों में नहीं आना चाहिए साथ ही ऐसे लोगों से बचना चाहिए जो आपकी जूटी प्रशंसा करते हैं ऐसे लोग सिर्फ अपना काम निकलवाने के लिए ऐसा व्यवहार करते हैं